Hello friends, welcome to my channel sweet Indian autistic girl. आज मैं एक वीडियो बनाने जा रही हूँ जो कि कॉम करने से रिलेटेड है और ये सभी तरह के आ, मम्मियों के लिए है जिनके बच्चे चाहे ऑटिस्टिक हों, स्पेशल बच्चे हों या नॉर्मल बच्चे हों। मॉर्निंग में आ, सभी को बहुत प्रॉब्लम होता है, बच्चों के बाल उलझे रहते हैं, बहुत सारे काम होते हैं, तो वो उसको सही तरीके से और इजी तरीके से करने के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ आज। तो फ्रेंड्स, अब मैं दिखाने जा रही हूँ कि किस तरीके से जो है बाल सुलझाने हैं। सबसे पहले हम बीच में मांग निकालेंगे और वो मांग को हम पीछे तक लेके जाएंगे। और एक बात ध्यान रहे, अगर सामने मिरर रहेगा, बच्चे के सामने अगर हम एक बड़ा सा मिरर रख देंगे तो बच्चा भी देख पाएगा कि उसके साथ क्या-क्या हो रहा है, तो वो भी एक अच्छा रहता है तरीका। तो वो मिरर आप ज़रूर रखिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, आप इस तरह से जो है बालों के पूरे दो पार्ट कर दिए गए हैं, हाफ इधर और हाफ इधर। अब हम जिस साइड के हमें बाल सुलझाने हैं उसे छोड़ करके दूसरे वाली साइड में हम रबर बैंड लगा देंगे ताकि जो बाल हैं वो इधर ना आए। एक साइड में हम रबर बैंड लगा देंगे और दूसरी साइड के बालों को हम सुलझाएंगे। इनको सुलझाने के लिए भी हम एक तरीका है कि बाल बहुत डेंस हैं अगर, तो हम इसके चार पार्ट कर लेंगे बालों के। वन, इस तरह से चार या तीन जितने आपको सही लगते हैं उतने पार्ट कर लीजिए बालों के, और एक एक पार्ट को हम जो है सुलझाएंगे। जैसे आ, ये तीन पार्ट किए गए हैं और अभी हम एक पार्ट को जो है सुलझाने की कोशिश करेंगे। अगर बालों में ऑयल रहेगा तो और भी अच्छा रहता है, क्योंकि बच्चे स्कूल जाते हैं तो भी ऑयल तो लगाना ही पड़ता है, उससे बाल जो हैं जल्दी से सुलझ जाते हैं, बच्चों को तकलीफ नहीं होती। आप देख सकते हैं कि आयुषी कितनी शांत बैठी हुई, क्योंकि उसे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। अब बालों का हर पोर्शन को हम तीन पोर्शन किए हैं, चार भी कर सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं, जितनी आपको अच्छा सही लगे, और उनको हम ठीक से सुलझा लेंगे बालों को। तो इस तरीके से ये इनके जो पार्टीशन किए थे हमने, इनको सुलझा रहे हैं अभी, और बाद में इसी टेक्निक से जो है बच्चों को हम सिखाएंगे। अभी जो है ये मम्मियों के लिए बना रही हूँ मैं वीडियो, क्योंकि सुबह सुबह बहुत ही चिल्लम चिल्ली हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है, बहुत सारे काम रहते हैं, टिफिन बनाना रहता है, काफ़ी कुछ रहता है। तो ये जो टेक्निक है आपको बहुत हेल्प करेगी। ये बहुत ही पुरानी टेक्निक है जो हमारी मम्मियाँ हमारे साथ किया करती थी, लेकिन अभी हम भूल जाते हैं कि सुबह कैसे करना है, और अगर बच्चा स्पेशल है तो और भी दिमाग बंद हो जाता है मम्मियों का। तो इस वजह से मुझे लगा कि मैं ये वीडियो बना देती हूँ। देखिए आप कितनी आसानी से बाल सुलझ गए हैं। एक साइड के पूरे बाल जो हैं अच्छे से सुलझ गए हैं, जबकि बाल कर्ली भी हैं आयुषी के।
और जो सुलझे हुए बाल हैं उसमें फिर हम रबर बैंड लगा देंगे। और अगर बच्चों की दो चोटी करके भी भेजनी पड़ती है स्कूल में, कई स्कूलों में ऐसा होता है, तो उसको हम गुथ के उसको भी बना सकते हैं साथ के साथ ही। तो अब ये दूसरी साइड वाला हिस्सा है, इसके भी हम तीन चार पार्ट पार्टीशन कर लेंगे बालों के, <clears throat> क्योंकि इससे बहुत ही आसान हो जाता है, बच्चे को भी प्रॉब्लम नहीं होती है और काम बहुत जल्दी हो जाता है, इसमें टाइम की काफ़ी बचत होती है। तो इस तरह से, और इसमें हम दो तरह के कॉम यूज़ करेंगे, जैसा कि मैंने शुरू में आपको पिक दिखाई थी। एक बड़ा वाला कॉम जो रहता है, ये वाला एक बार शो कर दो कॉम, बड़ा वाला, बड़ा वाला कॉम, हाँ ये वाला कॉम है सुलझाने के लिए, और बाद में हम इससे कॉम करेंगे। अंदर के उलझे हुए बाल भी आसानी से सुलझाए जा सकते हैं और बहुत ही जल्दी जो है हो जाता है ये। ये देखिए तीसरा इसका पार्ट ले लिया है, काफ़ी आसानी से ये हो गया है। और बच्चा है वो भी एकदम चुप रहता है आपका, क्योंकि उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती तो वो बहुत शांत रहता है। ये तरीका भी आयुषी की जो स्पेशल एजुकेटर आती है उन्होंने ही मुझे बताया था, क्योंकि इतने सालों से मैं भी परेशान हो रही थी और ये सारी चीज़ें मैं भी फेस कर रही थी और मैं भूल गई थी कि मेरी मम्मी भी इसी तरीके से मेरे कॉम करती थी एक्चुअली। तो अभी मुझे लगा कि नहीं, ये मुझे तरीका बता देना चाहिए। हो सकता है कुछ मम्मियों को मालूम हो, लेकिन जिन्हें मालूम नहीं है उनके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो इस तरह से देखिए, ये दो चोटी भी बना सकते हैं अपन, और अगर एक बनानी है तो एक पोनी भी बन जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, अब ये बड़ा वाला जो बड़े दांते वाला जो कंघा था, कॉम था, उसे हम एक साइड रख देंगे अभी, और जो बारीक वाला कंघा है उससे हम कॉम करेंगे, क्योंकि अभी जो है बिल्कुल लास्ट आ गया है, बाल सारे सुलझ चुके हैं। और अगर दो चोटी बनानी है तो मैंने पहले बता ही दिया था किस तरीके से सुलझाते ही हम उसी समय बना सकते हैं, और अगर हमें एक चोटी बनानी है तो ये बहुत ही आसानी से जो है बन जाएगी। ये देख सकते हैं आप। और आयुषी ने पूरे वीडियो में चूं तक नहीं किया, उसे बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। और ये चोटी बन के रेडी हो गई है, अब सिर्फ रबर लगाना है इसमें।
रबर दो।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से ये पॉनीटेल जो है सुंदर सी रेडी हो गई है और आयुषी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, आयुषी एकदम हैप्पी है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है और आपने, आप अगर मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट्स कर दीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।